दोस्तों इस तरीके की कंसिस्टेंट देखिएगा लॉस रिकवरी करनी है आपको, या फिर देखिएगा इस तरीके की 25 अगस्त को देखिएगा, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कंसिस्टेंट लॉस रिकवरी आज बताया था अप ट्रेंड, देखिए जाके चेकआउट करिएगा। ये देखिए नौ बज के दस मिनट पे अप ट्रेंड बताया था और आपको बताया था 18 मिनट में आएगा, तो जाके चेकआउट कर लीजिएगा, चार्ट चेक कर लीजिएगा, बिल्कुल क्रॉस वेरीफाई कर लीजिएगा। फ्री TELEGRAM CHANNEL है, अगर लॉस रिकवरी करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा। तो बड़ी अपडेट आ रही है अडानी से रिलेटेड, और आपको पता है कि अडानी से रिलेटेड सारी अपडेट इस समय बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है कल कई सारे मल्टीपल आउटकम्स आने हैं और आपको ये भी पता होना चाहिए कि सारे वीडियो सारी इंफॉर्मेशन मैं कवर अप करूंगा और मैं आपको बताऊंगा किस तरीके का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे देखिएगा 45 मिनट पहले एक अपडेट आ रही है जो आपको कल के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता भी होनी चाहिए। तो अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे विवादों के साये में आ गए हैं फिर से, और ये हिंदुस्तान पे जाके आप ये पूरी इंफॉर्मेशन पढ़ सकते हैं, बहुत सारे आर्टिकल आपको देखने को मिल जाएंगे कि विवादों के साये में अडानी, आप चेकआउट करेंगे विवादों के साये में अडानी समूह का यह प्रोजेक्ट आसान नहीं आगे की राह। तो अब तक का इनका सबसे बड़ा प्रोजेक्ट, और देखिएगा ये ऐसा प्रोजेक्ट है कि इस पे इतनी मूवीज बन चुकी हैं, वो आप चेकआउट कर सकते हो। चूंकि मैं बात कर रहा हूं किसकी, एशिया के सबसे बड़े स्लम, यानी कि अगर आप देखेंगे एशिया का सबसे बड़ा स्लम, स्लम और ऊपर से एक तरीके का सोना, एक तरीके का काला सोना, मुंबई का एक तरीके का काला सोना आप समझ सकते हैं। इस पर्टिकुलर देखिएगा स्लम पे इतने सालों से, इतने सालों से इतने प्रोजेक्ट आए, इतनी कंपनियां आई, इतनी कंपनियां चली गईं, लेकिन फिर भी इसकी रूपरेखा नहीं बदली। आप देख सकते हो जाके कई सारे वीडियोस, इवन देखिएगा स्लम डॉग मिलीनियर भी इसी पे बनी हुई है। तो आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे जो एशिया का सबसे बड़ा स्लम है, इसको रीडेवलप करने के लिए जो प्रोजेक्ट का बिड किया गया था, कई सारी मल्टीपल कंपनीज ने किया था, जिसमें ये बिड कंफर्म किया पाया अडानी ग्रुप ने। यानी कि कई बार हुए प्रयास, अब अडानी ग्रुप करेगा। यानी कि इसका जो पूरा आ, कायाकल्प है वो बदलने का काम किसको मिला है, अडानी को। लेकिन जब ये मिला था तब बहुत बड़ी पॉजिटिव अपडेट थी, ये बहुत बड़ी पॉजिटिव अपडेट थी। लेकिन अगर आप देखेंगे ये प्रोजेक्ट मिलने के बाद अब विवादों में आ गया और आगे की जो रोड मैप है वो इतनी आसान नहीं होने वाली है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो इस प्रोजेक्ट पे एक आंच आई है। क्या आई है? बीते साल नवंबर में समूह की कंपनी अडानी प्रॉपर्टीज ने 5000 करोड़ के आसपास देखिएगा निवेश की पेशकश, पेशकश की थी स्लम कॉलोनी के रीडेवलपमेंट के लिए।
और ये कॉन्ट्रैक्ट क्या करा था, हासिल कर लिया था। यह स्लम कॉलोनीज 259 हेक्टेयर में फैली हैं और अगर आप देखेंगे इसका रीडेवलपमेंट का काम अडानी को दिया गया था, लेकिन इस पे आ चुकी है देखिएगा लीगल चैलेंज आ चुका है। दरअसल बहरीन के शाही परिवार द्वारा समर्थित सेकलिंक टेक्नोलॉजी ने भी धारावी प्रोजेक्ट के लिए बोली लगाई थी, यानी कि और भी बिडर थे, लेकिन इसको पछाड़कर अडानी समूह ने इसे जीत लिया। अब प्रतिद्वंदी बोलीदाता सेकलिंक ये कह रहा है कि इस बोली की प्रक्रिया को कानूनी चुनौती दे दी है, यानी कि इस बिडिंग प्रोसेस को कानूनी चुनौती दे दी है। आरोप है कि अडानी समूह को प्रोजेक्ट देने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने 2018 के मूल टेंडर को अनुचित तरीके से रद्द कर दिया। इसके लिए सेकलिंक ने सबसे अधिक बोली लगाई थी। तो अगर आप देखेंगे इसके बाद 2022 में नई शर्तों के साथ प्रक्रिया को फिर से शुरू किया ताकि अडानी समूह को जीत मिल सके। इस मामले की सुनवाई मुंबई की अदालत में हो रही है और आगामी इक्कीस, इकतीस अगस्त को एक बार फिर सुनवाई होगी। हालांकि अडानी समूह महाराष्ट्र सरकार ने सेकलिंक आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है। तो अगर आप देखेंगे तो आने वाले, आने वाले तीन चार दिन, आने वाले तीन चार दिन पूरे अडानी के लिए होंगे। ये हफ्ता पूरा अडानी पर होगा। इस पर्टिकुलर आउटकम के बाद या फिर इससे पहले जो आउटकम आने वाले हैं उसके बाद ही डिसाइड होगा कि मार्केट किधर डायरेक्शन लेगा। तो एक एक इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है और इन इंफॉर्मेशन के बेसिस पे ही अडानी के स्टॉक्स पे इंपैक्ट आएगा और उसके बेसिस पे ही आपको रिएक्शन देखने को मिलेगा। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.